हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में, जिसमें बात करने वाले हैं इंग्लिश वोकैब। जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है english vocabulary का डोज हर रोज़, और coast guard का एग्जाम आपको पता है लगा हुआ है, और ये इसका पहला पार्ट जो है ऑलरेडी मैंने बना दिया है, मतलब कि आप लोग को मिल चुका है, और ये सेकंड पार्ट होने वाला है जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। और आपका सपोर्ट रहा तो डेली एक वीडियो आपको मिलेगा, वोकैब का डोज हर रोज़ आपको मिलने वाला है, और आपको एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाला है इस सीरीज़ से। इसमें आपको मैं वोकैब में सब कुछ आपको क्लियर करूंगा, जो भी वोकैब का सेक्शन होता है। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ मैं बता देता हूँ, इसमें डिस्कस क्या करने वाला हूँ। इसमें डिस्कस करूँगा fix preposition, fix preposition discuss करूँगा, जो कि आपको हमेशा मतलब कि आपका कोई भी शिफ्ट हो, ये यहाँ से क्वेश्चन ना आए ये हो ही नहीं सकता। आप लिख लीजिए, अभी भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आवाज़ को रिकॉर्डिंग कर लीजिए मेरे, और आप एग्ज़ाम दे के आइएगा और बताइएगा कि यहाँ से क्वेश्चन आए कि नहीं आए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा समय नहीं लेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, आपका सपोर्ट रहा तो वीडियो कंटिन्यू रहेगा, मतलब कि सीरीज कंटिन्यू रहेगा। और अभी तक आपने कमेंट सेक्शन में जय हिंद नहीं लिखा है तो जय हिंद लिख दीजिए, मोटिवेशन मिलता है। क्वेश्चन के रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, क्वेरी हो, आप जरूर कमेंट सेक्शन में आस्क करिए या फिर डायरेक्ट मैसेज करिए seven five six three eight three zero one four six. इस पर हंड्रेड परसेंट आपका समाधान होगा, जो भी आपका डाउट होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्या डिस्कस करने वाले हैं, Fix Prepostion, तो इसमें डिस्कस कर लेते हैं। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी अपडेट आए coast guard के रिगार्डिंग, navy के रिगार्डिंग या फिर एयरफोर्स के रिगार्डिंग सबसे पहले आपको अपडेट मिल जाए, इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो टेलीग्राम और व्हाट्सएप का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, सो वहाँ पर जरूर ऐड हो जाएगा। वहीं पर हम आपको टाइम टू टाइम अपडेट करेंगे और जो pdf वगैरह है वहीं पे आपको प्रोवाइड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस को। तो दोस्तों आपको जैसा कि स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, 21 से स्टार्ट करेंगे। 20 क्वेश्चन हम हमने आपको ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, आप वो फर्स्ट पार्ट जरूर देख लीजिएगा, उसमें आपको मिल जाएगा। और Fix Prepostion का ये चैप्टर चल रहा है, मतलब कि Fix Prepostion डिस्कस करने वाले हैं। और जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है 21 नंबर पे डील इन बिजनेस, डील के साथ दो प्रीपोजिशन लगता है, एक इन लगता है और दूसरा क्या लगता है, विथ लगता है। जब इन मतलब कि बिजनेस की बात करेंगे तो डील इन बिजनेस करेंगे, और जब पर्सन के साथ किसी चीज़ को डील करेंगे तो वो क्या होगा, डील विथ पर्सन। तो आपको ये याद रखना है, डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे फिलिंग the blanks में। क्वेश्चन में चलते हैं 22 पे, इंजूरियस टू हेल्थ। जहाँ भी आपको इंजूरियस दिखेगा आपको वहाँ पे टू चिपका देना है, आपको सही हो जाएगा, बाकी उसमें कुछ करना नहीं है। इसमें आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में आपको कितना याद था। चलते हैं 23 नंबर पे, और यहाँ पे देख सकते हैं डाइड इन, ये थोड़ा सा स्पेलिंग मिस्टेक है, और died in service, died in harness, okay. तो डाइड इन सर्विस में क्या हो जाएगा, मतलब कि कार्यकाल के दौरान आप समझ लीजिए डाइड इन मतलब कि मृत्यु जो होता है सर्विस के दौरान या फिर हार्नेस के दौरान, तो इसमें इन लगता है। और डेड का जो भी और भी है मैं आपको बता देता हूँ, जस्ट वेट। और डेड के लिए और भी जो होता है, जो डेड के लिए जैसे फूड के खाना खाने खाते मरना, खाने के लिए मतलब कि मरना, या फिर देश के लिए मरना, उसके लिए तो आप उसका सभी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, या फिर मैं आप बताइएगा मैं तो मैं डिस्कस कर लूँगा। ओके, चलते हैं 24 नंबर पर। 24 नंबर क्या है, इन स्पाइट।
यहाँ पे दिया गया है इन स्पाइट ऑफ और इक्वल टू डिस्पाइट। अगर आपको यहाँ पे डायरेक्ट भी दे देता है डिस्पाइट के साथ प्रीपोजिशन कौन सा लगेगा, तो आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं लगाना है। डिस्पाइस का, डिस्पाइट के साथ नो प्रीपोजिशन, जहाँ भी आपको डिस्पाइट होगा वहाँ पे कोई भी प्रीपोजिशन नहीं लगेगा। इन स्पाइट आएगा तो इन स्पाइट ऑफ होता है, इन स्पाइट के साथ ऑफ लगता है, इन स्पाइट ऑफ के साथ मतलब कि इक्वल टू बराबर ही मतलब कि डिस्पाइट होता है। डिस्पाइट आ गया तो समझिए इसके साथ ऑलरेडी फिक्स प्रीपोजिशन चिपक चुका है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। इन स्पाइट ऑफ लगेगा और डिस्पाइट के साथ नो प्रीपोजिशन, तो ये आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी फाइव नंबर पे डिफर विथ पर्सन, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ट्वेंटी फाइव नंबर पे हम डिस्कस करेंगे डिफर, और डिफर विथ पर्सन होगा, जहाँ भी विथ मतलब कि विथ नहीं, जहाँ भी पर्सन का बात करेगा डिफर के साथ तो वहाँ पे विथ प्रीपोजिशन लगाएंगे। अगर डिफर के साथ थिंग का वस्तु का बात करेगा तो वहाँ पे फ्रॉम का यूज़ करेंगे। पर्सन के साथ रहेगा तो विथ और थिंग के साथ रहेगा तो फ्रॉम का यूज़ करेंगे। और यहाँ पे दिया है ट्वेंटी सिक्स नंबर पे, ट्वेंटी सिक्स नंबर पे दिया है डिपेंड। डिपेंड के साथ जहाँ भी आएगा मतलब कि डिपेंड जहाँ भी आपको दिखेगा वहाँ पे क्या करना है, आपको ऑन चिपका देना है। क्या चिपका देना है, ऑन चिपका देना है। चलते हैं ट्वेंटी सेवन नंबर पे। ट्वेंटी सेवन नंबर पे क्या दिया है, पार्ट फ्रॉम। जब बात करेगा किसी पर्सन से दूर जाना, किसी पर्सन से दूर जाने की बात करेगा तो वहाँ पे फ्रॉम का यूज़ करेंगे। अगर वस्तु से दूर मतलब कि किसी से वस्तु से दूर का बात करेगा तो पार्ट विथ, पार्ट विथ यहाँ पे हो जाएगा। अगर पर्सन का रहेगा तो फ्रॉम और वस्तु का रहेगा तो विथ। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चलते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर पे। ट्वेंटी नाइन नंबर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं he sat beside me as the seat next to mine was vacant. मतलब कि यहाँ पे मतलब कि बगल में दिया गया है। बिसाइड का मतलब यहाँ पे समझ लीजिए, बिसाइड मीन्स होता है के बगल में और बिसाइड्स मीन्स के अलावा होता है। ओके, जो मेरे बगल में बैठा है यहाँ पे बिसाइड मी जो है वो सीट खाली है था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मतलब कि बगल में बैठने का बात कर रहे हैं यहाँ पे बिसाइड हो जाएगा। और के अलावा का बात करेगा जब तो बी साइड्स का यूज करेंगे। तो आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, जैसे यहाँ पे थर्टी नंबर पे वही आ गया question, besides being a coward he is a fickle minded too. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अलावा का बात कर रहा है तो बिसाइड्स हो जाएगा। चलते हैं थर्टी वन पे। थर्टी वन पे जो दिया गया है वो दिया गया है कोप विथ। क्या दिया गया है, कोप विथ। कई बार आ चुका है एग्जाम में आपके, चाहे वो एयरफोर्स का बात कर ले, navy का बात कर ले या फिर कोस्ट गार्ड का बात कर ले, आपके एग्जाम में हमेशा क्वेश्चन चिपकते हैं, चाहे कोई भी शिफ्ट हो, हर शिफ्ट में यहाँ से क्वेश्चन है ऐसा हो ही नहीं सकता। और वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और दोस्तों को रेफर भी करिएगा, मतलब रेफर करिएगा उनको भी अगर आपको अच्छा लगेगा तो। कॉप विथ के साथ हमेशा निपटना, मतलब कि कॉप विथ का मतलब ही होता है निपटना, तो कॉप के साथ जब भी आएगा तो विथ का यूज़ होगा। चलते हैं आगे बढ़ते हैं थर्टी टू नंबर पे। थर्टी टू नंबर पे यहाँ पे देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, the architect entered into an agreement with the contractor.
यहाँ पे सबसे पहले स्टार में जो लिखा है वो समझिए। इंटर टू का मतलब होता है जब समझौता हो, इंटर इनटू जब होता है तो वो मतलब कि समझौते की बात कर रहा है, और ओनली इंटर जब होगा तो वहाँ पे नो प्रीपोजिशन। जब घर में प्रवेश करते हैं तो इंटर के साथ नो भी मतलब कि नो प्रीपोजिशन का यूज़ करेंगे, मतलब कोई भी प्रीपोजिशन का यूज़ नहीं करेंगे अगर घर में प्रवेश कर रहे हैं, कहीं प्रवेश कर रहे हैं तो। अगर समझौते की बात कर रहे हैं तो वहाँ पे इंटू का यूज़ कर लेंगे, किस चीज़ के साथ, इंटर के साथ। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, इंटर इंटू रहेगा कब, जब समझौता होगा, और इंटर के साथ कोई भी प्रीपोजिशन नहीं रहेगा जब घर में प्रवेश करने की बात करें, पे प्रवेश करने की बात हो रही हो तो। चलिए आगे चलते हैं थर्टी थ्री नंबर पे। थर्टी थ्री नंबर पे ये चाहता तो ये अलग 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 लिख देता, बट एक ही में लिखा गया है ये। आप यहाँ पे समझ लीजिए, सबके साथ टू का यूज़ करेंगे, superior to, senior to, prior to, inferior to, junior to, posterior to, preferable to और प्रेफर टू। ये आपको डायरेक्ट याद कर लेना है, इस सबके साथ जो क्या लगेगा, टू फिक्स प्रीपोजिशन लगेगा, तो आपको याद कर लेना है, सबके साथ टू का यूज़ करेंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पार्ट पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे 2008 देखिए, मत समझिएगा 2008 में लिखा गया है, ऐसा नहीं है, डायरी पुराना है। यहाँ पे देख सकते हैं चौंतीस नंबर पे डिफरेंट फ्रॉम, डिफरेंट जब भी आएगा फ्रॉम माइन मतलब कि मेरे से, डिफरेंट फ्रॉम। और उसके बाद बात कर लेते हैं एग्री, पैंतीस नंबर पे दिया एग्री विथ समवन, अगर किसी के से आप सहमत हैं, किसी से सहमत है तो एग्री विथ समवन, मैं उसके साथ सहमत हूँ, उसके बातों से सहमत हूँ, तो एग्री विथ समवन। अगर किसी वस्तु से या फिर मैटर वगैरह पे बात कर ले तो यहाँ पे agree to something, agree to something हो जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं एनॉयड। एनॉयड में क्या देगा, annoyed at something, annoyed at something होगा और एनॉयड विथ समवन। जब पर्सन का बात कर लेगा तो विथ का यूज़ करेंगे एनॉयड के साथ, और जब समथिंग का मतलब वस्तु का बात कर लेगा तो एट का यूज़ करेंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन पे। थर्टी नाइन दिया गया है एवल ऑफ, एवल ऑफ मतलब कि लाभ उठाना। तो एवल जब भी आपको दिखेगा वहाँ पे क्या चिपकाना है आपको, एवल ऑफ चिपका देना है, एवल ऑफ। बात कर लेते हैं फोर्टी पे, angry with someone. Angry with, जब भी आपको एंग्री दिखेगा वहाँ पे दो प्रीपोजिशन का यूज़ होता है लगभग। एंग्री विथ समवन मतलब जब वस्तु का बात करेगा, सॉरी जब आपका पर्सन का बात करेगा तो विथ का यूज़ करेंगे, क्या विथ विच पर्सन के लिए विथ का, और जब समथिंग का बात करेगा तो एट का यूज करेंगे, समथिंग के लिए एट। जैसे यहाँ पे एक चीज़ और दिया गया है, सी वाज, यहाँ पे एग्जांपल लिखा गया है, she was angry at his callousness, मतलब बेरहमी, कॉलेसनेस मीन्स होता है बेरहमी होता है, तो उसके बेरहमी से मतलब हुआ है, तो ये एट का यूज़ करेंगे। किसी पर्सन का बात कर लेते, किसी से परेशान, वो किसी उस परेशान, तो वहाँ पे विथ का यूज़ कर लेते। अब बात कर लेते हैं फोर्टी टू पे। यहाँ पे फोर्टी टू आप देख सकते हैं, फोर्टी टू नंबर हो गया अडेप्ट टू।
अडेप्ट जब भी आपको चिपकेगा मतलब कि अडेप्ट जहाँ भी लगेगा मतलब कि होना होता है, मतलब कि के अनुकूल होना। अडेप्ट मतलब क्या होता है, के अनुकूल होना। अडेप्ट मीन्स क्या होता है, के अनुकूल होना। तो अडेप्ट के साथ जो भी लगेगा टू लगेगा फिक्स प्रीपोजिशन। उसके बाद बात कर लेते हैं फोर्टी थ्री पे, एडजेसेंट टू। एडजेसेंट के साथ जब भी लगेगा मतलब कि होता है के समीप होना। एडजेसेंट के साथ जब भी लगेगा आपका टू ही लगेगा, अडेप्ट टू, एडजेसेंट टू, और इसी तरह है एंटीडोट टू, एंटीडोट टू आपका प्रीपोजिशन लगेगा। इसमें adjacent to, adapt to, antidote to विनाशक होता है, विषनाशक, सॉरी विषनाशक। एंटीडोट आपने देखा होगा क्रिस वगैरह फिल्म तो आपको पता होगा। पैंतालीस पे चलते हैं, अपोलोगाइज। अपोलोगाइज मतलब टू, अपोलोगाइज टू आगा होता है मतलब कि क्षमा मांगना होता है। अपोलोगाइज मीन्स क्या होता है, क्षमा मांगना। तो यहाँ होता है समवन, किसी से क्षमा मांगेगा तो टू होगा, और किस चीज़ के लिए, किसी गलती के लिए है तो वहाँ पे फॉर मिस्टेक होता है। क्या होता है, जैसे मैं आपको एग्जांपल दिखा देता हूँ, यहाँ पे, यहाँ पे दिए गए आई अपोलोगाइज टू you, मतलब मैं आपसे माफ़ी मांग रहा हूँ फॉर माई मिस्टेक, मतलब मैं अपनी गलतियों के लिए आपसे माफ़ी मांग रहा हूँ। ओके, तो ये थे फोर्टी फाइव क्वेश्चन, और भी इसमें है बहुत सारे, बट आप अभी इतना ही देखिए। अगर आपको अच्छा लगेगा तो ज़रूर बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में आपके कितने सही है, कितने आपको याद है, ये भी ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलेगा, शेयर करना नहीं भूलेगा। आपको अगर अच्छा लगा हो तो, अदरवाइज़ कोई बात नहीं, अगर आपको अच्छा लगेगा तो ये कंटिन्यू रहेगा सीरीज, वरना ये बंद हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।